पहलुओं पर डॉक्टर सईदा हमीद जी हैं, पूर्व सदस्य हैं योजना आयोग की, और किरीट सोमैया साहब हैं, बीजेपी के एमपी हैं, वो आ जाएँगे समय से। Devinder Sharma हैं, अर्थशास्त्री हैं, और परंजय गुहा ठाकुरता साहब हैं, आप भी अर्थशास्त्री हैं। तो हम चार ही लोग हैं। सैयद जी, आप बताइए कि क्यों योजना आयोग होना चाहिए, क्यों नहीं नए समय की नए ज़रूरतों के हिसाब से एक नई संस्था बननी चाहिए?
नए ख्यालात, नई दिशाएँ, नए समय के साथ उनको उस रास्ते पे ज़रूर चलना चाहिए।
हम्म हम्म
मगर मैंने 10 साल योजना आयोग में, यानी दो टर्म्स मैंने योजना आयोग में काम किया है, और मैं ये समझती हूँ कि योजना आयोग का सबसे बड़ा जो एक इम्पोर्टेंस थी वो ये थी कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म था कि जिस पे स्टेट्स और सेंटर उनके लिए एक तरह से एक मीटिंग पॉइंट थी, और योजना आयोग में एक कन्वीनिंग पावर था।
हम्म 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 जी जी एक सेकंड में बता दूं अपने दर्शकों को, हम स्क्रीन पे जो तस्वीर चला रहे हैं वो माई गवर्नमेंट वेबसाइट पे कई लोगों ने लोगो बताया, क्योंकि वहाँ लोगो और नाम पूछा गया और स्लोगन पूछा गया, लेकिन ट्वीट था कि आइडिया दीजिए कैसा होगा।
एक
जी हाँ
जी, खैर लोगो और नाम ये तो बहुत एक ऐसी चीज़ है कि वो हो ही जाएंगे, मगर उसकी जो बुनियादी रूह है, जो उसकी स्पिरिट है, वो ये है कि एक प्लेटफॉर्म, कॉमन प्लेटफॉर्म था कि जिसमें स्टेट्स और सेंटर आपस में विचार विमर्श करते थे।
हम्म हाँ। हम्म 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 हम्म
और दूसरी बात यह है कि स्टेट्स की बढ़ती हुई इंडिविजुअलिटी, उसकी बढ़ती हुई आइडेंटिटी के साथ साथ योजना आयोग में बहुत तब्दीलियां आई।
हम्म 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 कोई एक उदाहरण बता सकती हैं आप?
ये कहना कि उनको जा जा के अफसरों के सामने अपनी बात रखते तो ज़रूर थे, मगर इतना ए, ए, एक तरह से बराबरी से डिस्कशन होता था।
हाँ। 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 हम्म
और एक बात और कह दूं, और वो ये है कि किसी सेक्टर को इंडिपेंडेंटली ऐसे इश्यूज हैं कि जिसमें मल्टी सेक्टोरल एक्शन की ज़रूरत है।
हम्म हम्म हम्म
जैसे मैं अपने अपने सेक्टर बताती हूँ, औरतों और बच्चों का सेक्टर, औरतों और बच्चों के लिए विमेन एंड चाइल्ड ना काफ़ी है, उसके लिए बहुत से सेक्टर्स को मिलजुल के एक तरह से कंबाइंड एफर्ट करना है, जिसके लिए कन्वीनिंग पावर जो योजना आयोग का था, जब योजना आयोग इनवाइट करते थे कि देखो ये एक मसला है कि जिसमें स्टेट्स को, सेंटर को और बहुत से सेक्टर्स को मिलके काम करना है, क्योंकि हमें आईएमआर कम, आईएमआर हमें कम करनी है, बच्चों की मृत्यु दर कम करनी है, मैटरनल मोर्टेलिटी कम करनी है।
हम्म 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 वो कम करनी है। हम्म
तो उस समय उस जो योजना आयोग में एक पावर था, उससे सारे सारे प्लेटफॉर्म्स इकट्ठे आके एक प्लेटफॉर्म पे आ जाते।
हम्म ठीक है। किरीट जी आ गए हैं, मैं उनसे बात जाने से पहले एक बार और आपसे पूछना चाहता हूं, अगर आप ये उदाहरण देकर बता सकें, क्योंकि प्रधानमंत्री ने भी कहा है कि राज्य अब ताकतवर हो रहे हैं और नए तरीके से उभर रहे हैं और पहले से कहीं ज़्यादा अब संघीय ढांचे पर पुनर्विचार करने की ज़रूरत है। तो आप मुझे उदाहरण से बता सके कि कैसे इस संदर्भ में योजना आयोग बदल रहा था और कैसे उनकी बात सही नहीं है कि योजना आयोग ने मुख्यमंत्रियों को लाइन हाजिर किया एक तरह से।
यो, योजना आयोग ने एक ओपन इनविटेशन दिया सारे मुख्यमंत्रियों को कि सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स में उनका एक सबसे बड़ा जो उनकी शिकायत थी वो ये थी कि one size doesn't fit all, आप एक स्कीम को सब पे थोपने की कोशिश करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो योजना आयोग ने ये खुला उनको इनविटेशन दिया कि आपको जो मुश्किलात हैं, जिस तरह से आप स्कीम में कितनी फ्लेक्सिबिलिटी चाहते हैं, और हर, हर मुख्यमंत्री ने अपना अपना पक्ष रखा।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद अगर आप स्कीम्स, क्योंकि लोग तो अब एक मूड में आ गए हैं कि योजना आयोग को बुरा कहना है, अगर आप वो सारी स्कीम्स उठा के देखें तो उसमें फ्लेक्सी फंड की जो, की जो एक व्यवस्था की गई वो इसलिए कि हर स्टेट की अपनी अपनी जिम्मेदारियां होती हैं, अपनी मजबूरियां होती हैं, अपनी इंडिविजुअलिटी होती है, और स्टेट्स को साथ रख के, और साथ साथ ये भी कह दूं कि योजना आयोग का आकार बदलने की बात तो पिछले पाँच साल से चल रही थी और धीरे धीरे बदल रहा था, क्योंकि the then Prime Minister Doctor Manmohan Singh had said us, said to us that with the changing times Planning Commission will have to change, और ये एक ऐसा चैलेंज है, चुनौती है।
हम्म। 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 hmm. हम्म। वो इतना धीरे बदल रहा था कि मोदी जी को थोड़ा तेज बदलना था, एक नया, मतलब शायद ये एहसास था। वो अपने भाषण में उन्होंने कहा कि बहुत तरह की सरकारें चल रही हैं, तो या तो उसको बदलने में और पांच साल लगाए या उसको ख-, खत्म करके एक नई संस्था बनाए।
ऐसे इन परसुएशन, आप किसी स्टेट गवर्नमेंट पे, आप किसी तरह से उस पर कोई चीज you, you can't dump on them, you have to do it, persuade them.
हाँ। hmm. थोप नहीं सकते हैं, ठीक है।
और जब ऐसे इन परसुएशन है तो ज़्यादा जल्दी तो मुश्किल है।
बारी बारी से आते हैं, हम लोग चार ही लोग हैं, आराम से बात कर लेंगे। किरीट साहब, मुझे एक बात बताइए कि आप, अ, पहला सवाल मेरा आप ही से पूछना था कि क्यों ये संस्था आपके नज़र में, आपकी पार्टी की नज़र में और सरकार की नज़र में अचानक रातों रात बेकार हो गई? मैं उस बात में नहीं जाना चाहता कि वो नेहरू के किसी ढांचे से <coughs> मुक्त होना चाहते थे, लेकिन फिर भी मैं एक जो नया, नई जो दलील दी जा रही है उसी के संदर्भ में थोड़ा अगर आप हमारे दर्शकों को बता सकें कि क्यों नया, नई एक संस्था चाहिए योजना आयोग की जगह पे, और क्यों ये संघीय ढांचे के खिलाफ है, ये क्या ऐसा काम करता है जिससे फेडरल जो स्पिरिट है उस, उसमें उससे उसको चोट पहुंचती है।
ऐसा है जिसको हम कहते हैं कि व्यक्ति, देश और इकोनॉमी और समाज ये प्रगतिशील रहता है। अब समझो यही सरकार आज भाजपा की थी, कल तो कांग्रेस की थी।
हम्म।
लेकिन कांग्रेस सरकार में भी जवाहरलाल नेहरू की एक विचारधारा थी।
हम्म
उन्नीस सौ उनसत्तर में श्रीमती इंदिरा गांधी ने दूसरी विचारधारा शुरू की, सब राष्ट्रीयकरण नेशनलाइजेशन प्रारंभ किया।
हम्म हम्म
1984 में राजीव गांधी आने के बाद में इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन की बात की।
हम्म
1992 में नरसिंह राव की सरकार ने खुली अर्थव्यवस्था स्वीकार की।
ठीक है। जी। हम्म
तो ये तो change है ना, परिवर्तन है।
change है। हाँ तो सब change के पीछे कारण होता है मतलब उस हाँ जी।
तो आप जब एक के बाद एक कदम आगे जाते हो, अब
कारण मैं पूछ रहा हूँ सर, कारण हाँ।
मैं 21वीं सदी में आप जब गए और आप अब ग्लोबल इकोनॉमी की बात करने लगे, मार्केट इकोनॉमी की बात करने, कंपटीशन की बात करने रहे, आप ग्राहक की बात कर रहे हो, आप पीपीपी मॉडल की बात कर रहे हो, तो उस समय पर 21वीं सदी में अगर यह विचार आता है कि अब योजना आयोग को हमने नए ढंग से एक नई व्यवस्था के साथ में लोगों के सामने और इस सिस्टम में लाना होगा।
ठीक है हाँ ठीक है, आप ले आए, ठीक है।
इसमें योजना आयोग की जो अच्छाई है वो तो लेनी ही है,
नहीं, किरीट साहब, मुझे एक बात बताइए कि जो बात आप कह रहे हैं ग्लोबल अर्थव्यवस्था, वो 21वीं सदी की तो then है नहीं।
लेकिन उसी के साथ में हमें एक परिवर्तन।
नहीं, जो आप जिस ग्लोबल व्यवस्था की बात कर रहे हैं, वो 21वीं सदी की देन नहीं है। आपके देश में उदारीकरण 20वीं सदी में लाया गया था। तो आप लगभग उस उस सदी के लगभग 10-15 साल वो, इस 21वीं सदी के लगभग 10-15 साल 14 साल तो काट लिया ना। तो आप मुझे ये बताइए कि जितनी भी बातें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप ये 21वीं सदी 2014 की खोज नहीं है, ये 20वीं सदी की देन है और उससे पहले की देन है, ठीक है। और जितनी भी बात बता रहे हैं ये सब 20वीं सदी की देन है। 21वीं सदी को आप इसमें क्यों उसका बहाना बना रहे हैं? बदलाव जरूर करना चाहिए और नई संस्था जरूर आना चाहिए। मैं बस इतना पूछना चाह रहा हूं कि ये जो नई संस्था है, एक कच्चे मोटा मोटी तौर पे अभी बनी नहीं है ना, अभी तो उसका नाम लोगों पूछा गया है, वो योजना आयोग से कैसे अलग होगी? ये योजना आयोग कैसे ग्लोबलाइजेशन के खिलाफ था, कैसे नव उदारवादी आर्थिक नीतियों के खिलाफ था? अगर ये खिलाफ था तो इस देश में उदारीकरण कैसे आ गया 20वीं सदी में और 21वीं सदी के 14 साल में? इसका सर जवाब आराम से वक्त लेकर दे दीजिए सर।
मैं पुनः एक बार आपको कह दूं कि आप अगर पूरी बात सुनते और टोटलिटी में लेंगे तो आप 20वीं सदी 21वीं सदी इस प्रकार से आप तुलना नहीं करते।
जी। हम्म हम्म हम्म
1992 में इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन का घोषणा की, सिर्फ अनाउंसमेंट, एक्चुअली एग्जीक्यूशन 1998 में अटल जी की सरकार आने के पश्चात शुरू हुआ।
हम्म हम्म
और ग्लोबलाइजेशन हिंदुस्तान में खरे अर्थ में ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में आया।
हम्म।
पीपीपी मॉडल पहले पीएसयू मॉडल था, नहीं नाइनटीन सिक्सटीज और सेवेंटीज में पीपीपी मॉडल ये नाइनटीन नाइंटीज में लोगों के सामने रखा, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में एग्जीक्यूशन स्टार्ट हुआ।
ठीक है। हम्म। हम्म।
मैं आपको यह कहना चाहता था कि जब बदल आता है, कोई भी संस्था या कोई भी व्यक्ति अगर हम आगे बढ़े तो इसके आगे ले जाने के लिए हमें अगर ऐसा लगे समाज को या देश की व्यवस्था को या देश की नेता को कि भैया अब Planning Commission को हमें नए रूप में आमूलाग्र परिवर्तन करके, एक होता था उसी में आप इसको ठीक ठाक करो, और दूसरा यह आ सकता है कि पूरे नए कंसेप्ट के साथ में इसको नई व्यवस्था, नए विचार, नए व्यक्ति, नया जोश इसके साथ में रखे, या ये भी कह सकते थे कि प्लानिंग कमीशन ने अमेंडमेंट करे, हमने ये कहा हमें नई व्यवस्था करनी है।
हम्म। वो बात तो ठीक है, मूल बात तो आप कह ही रहे हैं। तो मुझे एक बात बताइए, चलिए आप अर्थव्यवस्था को समझते हैं, बीजेपी में आर्थिक आर्थिक मुद्दे को उठाते रहते हैं। एक मिनट, जिस पीपीपी की आ, कान में लगा लीजिए, जिस पीपीपी की जो बात आप कर रहे हैं, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, मतलब दर्शकों की सुविधा के लिए कहते हैं कि एक सड़क बनानी हो तो उसमें कुछ हिस्सा सरकार का, बाकी हिस्सा प्राइवेट किसी कंपनी का। इस काम को करने में ये योजना आयोग कैसे मददगार नहीं है? बोलिए ना सर। ये पीपीपी मॉडल सुन पा रहे हैं?
ऐसा है कि
हाँ। हम्म।
मैं आपको, मैंने वापस आपको कह दूं कि एक पीपीपी एक उदाहरण दिया, मैंने आपको ये कहा कि पूरी जो विचारधारा है हम कहां से कहां गए। 1991 में हम टोटल गवर्नमेंट कंट्रोल इकोनॉमी में थे।
वो आपने सही बताया, पर नहीं आप किरीट भाई, आप क्या, आप देखिए, आप दोहरा रहे हैं।
योजना आयोग, योजना आयोग, रवीश कुमार योजना,
नहीं, मैं चाहता हूं कि जो आप बना रहे हैं उसका पक्ष आप ठीक से रखें। ये आपने, ये इसमें किसी को ऐतराज क्यों होगा कि एक नई संस्था बिल्कुल हर सरकार को बनानी चाहिए, इसमें कोई ऐतराज की बात नहीं है। मैं ये जानना चाहता हूं कि इस एक जो एक पहले का एक सिस्टम बना हुआ है, सिर्फ इसलिए कि आप नया बनाना चाहते हैं तो आप नया बना रहे हैं, उसकी कुछ खराबी भी तो बताइए कि वो क्या खराबी कर रहा था। आप, आपका ऐसा कौन सा काम है जो आप नया करेंगे जो योजना आयोग नहीं कर सकता है?
मैं आपको, मैं वही आपको बता रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं और मुझे लगा कि आप समझ जाओगे, जनता तो समझ जाएंगी, देखने वाले सुनने वाले, क्योंकि भैया योजना आयोग ये गवर्नमेंट कंट्रोल सोशलिस्ट इकोनॉमी का पार्ट था।
हम्म हम्म नहीं समझे। हाँ हाँ। हम्म ओके हम्म
मैं आपको जो बार बार जो उदाहरण देके सरलता से कहना चाहता था कि योजना आयोग की आवश्यकता उस समय पर उस सरकार को, क्योंकि they wanted a government control economy.
हम्म हम्म।
योजना आयोग ये ग्लोबल इकोनॉमी, लिबरल इकोनॉमी में उसी पद्धति से नहीं रह सकता, इसमें आमूलाग्र परिवर्तन करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
टोटल देख लो आप आज की, यानी गए पांच सात साल से जो अर्थव्यवस्था एग्जीक्यूशन में आई है, और योजना आयोग 1960 से 1992, 95, 96 तक चला, दोनों विपरीत है, दोनों अलग-अलग दिशा है।
हम्म।
और इसलिए हम एक नया मॉडल, नए मॉडल में ज्यादा राज्यों के स्वायत्तता, लिबरल इकोनॉमी को स्वायत्तता, एक योजना आयोग ये गवर्नमेंट के ऊपर गवर्नमेंट कंट्रोल था, इसमें अपना अपना विभाग, अपना अपना स्वतंत्रता होगी, और साथ में जो पॉलिटिकल इलेक्टेड जो सिस्टम है वो निर्णय करेगा, अंतिम निर्णय भी वो करेगा।
हम्म। ये इंपॉर्टेंट है जी।
ये इस प्रकार का इसमें चित्र हम देना चाहते हैं।
देखिए फाइनली एक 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 इस पर आप कुछ कहना चाहते हैं कि वो कह रहे हैं कि कि एक पॉलिटिकल जो जो चुने हुए नेता लोग हैं उनका होगा।
नहीं, मैं, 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 मैं हाँ, किरीट जी जो हाँ, हाँ।
मैं अब ये समझना, अब सईदा जी बाद में बताएंगे, पहले आप कह लीजिए इस पे कि पुराने सिस्टम में चुने हुए लोग फैसला लेते थे कि नहीं।
देखिए रवि जी देखिए सुनिए,
हाँ हाँ,
जो आज किरीट जी अभी अभी बताया कि ये देखिए, ये एक पुराने जमाना जो नेहरू के समय का समाजवाद में जो विश्वास करते, सुनिए ना भाई भैया जी, नेहरू जी तो 50 साल में उन्हीं के समय में तो ये गठन हुई थी, ठीक है, उससे पहले नेताजी सुभाष बोस ने कुछ कहा था, हाँ सब लोग नहीं।
हम्म, इतना नेहरू नेहरू मत कीजिए, पता चलेगा कि मोदी जी के पहले नेहरू ही प्रधानमंत्री थे। जस्ट भूलिए अब उनको। हाँ हाँ हाँ, देवेगौड़ा भी थे। हाँ, हम्म
सुनिए मेरा बात, मेरा कहना है देखिए बहुत सारे अभी भी विकसित देश है जो खुली बाजार नीति में विश्वास करते हैं, पूंजीवाद में विश्वास करते हैं, नहीं नहीं वो सब लोग भी योजना के बात भी करते हैं।
हम्म, ठीक है, हाँ, हम भी अब करते हैं। हाँ,
कैलिफोर्निया जैसे राज्य है वहां पे भी एक योजना आयोग, उसका नाम और कुछ हो सकता है। मेरा कहना कुछ है, देखिए आज कुछ सालों से जो योजना आयोग काम कर रहा है, आप क्या समझते हैं ये वित्त मंत्रालय कर पाएगा, प्रधानमंत्री का दफ्तर कर पाएगा, कैबिनेट सेक्रेटेरिएट कर पाएगा?
हम्म,
मैं नहीं समझता हूं। एक ऐसे आप किसका नाम देखिए, आप अभी हमें मालूम नहीं है ये नए संस्था का रूप क्या है, रंग क्या है, चरित्र क्या है, मगर ये समय बताएंगे।
एक नई संस्था बना देंगे, उसकी नई बिल्डिंग होगी, वो लोग वही काम करेंगे। हम्म
मेरा कहना और कुछ है, जो आज योजना आयोग कर रहे और किसी को तो करना पड़ेगा। सिर्फ ये नहीं है 300-400 लोग आज योजना भवन में बैठे हुए हैं, आज कुछ काम नहीं है, कुछ ढाई महीना वो कुछ नहीं कर रहे।
हम्म
मैं और कुछ कहना चाहता हूं, जो सईदा जी कुछ पहले कहा, कोऑर्डिनेशन।
हम्म हम्म
आप देखिए उन्होंने महिला और बच्चों के बारे में कहा, मैं और भी उदाहरण देता हूं, ये जो देवेंद्र जी भी और कह सकते हैं इसके बारे में। देखिए एक तो है ऊर्जा, एक नहीं छह आठ मंत्रालय ही ऊर्जा के बारे में, कोयला मंत्रालय है, ये उन मंत्रालय है, फलां, नहीं नहीं, किसी को तो कोऑर्डिनेशन करना पड़ेगा, किसी को तो एक स्वाधीन स्वतंत्रता जो, जो अलग अलग मंत्रालय का जो नीति है इसको तो कोऑर्डिनेशन करना।
हम्म, तो वो तो पीएम ट्राई कर रहे हैं कि उसको एक मिनिस्ट्री में लाने के लिए। हाँ, हम्म
कृषि क्षेत्र देखिए, इसमें भी छह आठ मंत्रालय है, कौन ये कोऑर्डिनेशन का काम कौन करेगा?
हम्म
किसी को तो करना पड़ेगा। मैं नहीं ये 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 जो संघीय ढांचा के बात करें मैं ठीक है इसको और मज़बूत करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
विश्वनाथ प्रताप सिंह भी इंटरस्टेट काउंसिल के बारे में कहा।
हम्म।
हमारे देश में अभी भी एक एनडीसी है नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल जो हमारे आज उनतीस राज्य है इनका मुख्यमंत्री है साथ हमारे यूनियन टेरिटरी है और हमारे सारे कैबिनेट मिनिस्टर ये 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 भी एक संस्था है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेरा कहना है देखिए अभी हमें मालूम नहीं है कि ये नया जो संस्था है इसका क्या रंग रूप चरित्र होगा।
ठीक है हम
मैंने आज मैं मैंने मैंने आज एक मैंने मैंने आज एक आर्टिकल लिखा नई दुनिया नई दुनिया पत्रिका में उसका आखिरी जो सेंटेंस है कि योजना आयोग की मृत्यु हो चुकी है।
तो इसके पैरेलल जैसे चीन में कोई ऐसी संस्था बनी हुई है हाँ। हम्म। हम्म।
योजना आयोग के नई जो अवतार है को जय हो।
जय
ये ये जो नया अवतार आने वाले हैं समय बताएँगे।
हाँ।
मेरा कहना है योजना का एक भूमिका है कोऑर्डिनेशन का एक भूमिका है कहीं भी अर्थव्यवस्था में।
पर अभी किरीट जी ने कहा कि लिबरल इकोनॉमी और जो इलेक्टेड लीडर जो चुने हुए नेता हैं।
भैया जी मैं तो कह रहा हूँ अमेरिका में अम, अमेरिका आज अमेरिका क्यों योजना की बात कर रहे हैं? कैलिफ़ोर्निया में क्यों योजना का बात हो रहा है?
हम्म।
क्योंकि पाँच साल बाद क्या होने वाले हैं? दस साल बाद क्या होने वाले? किसी को एक एक दूर दृष्टि से देखना पड़ेगा अर्थव्यवस्था के ऊपर। ऐसा नहीं कि कल होना क्या हो और किसी को एक कोऑर्डिनेशन का भी काम बहुत ज़रूरी है।
ठीक है ठीक है। अभी मैं देवेंद्र जी इस पे आप कह लीजिए कि कि इलेक्टेड नेता को भी फैसला लेने का पुराने वाले में ऐसी धारणा है कि नहीं था?
किसी को जी वो और कि, जैसे अब अभी जैसे प्रंजॉय ने कहा कि किसी को ये एक तरह से पूरी जो तस्वीर उभर के आती है उसकी निगाह में ये Planning Commission की निगाह में हमेशा रही है।
हाँ। हम्म। हम्म।
और वो जो कन्वीनिंग पावर है वो सिर्फ Planning Commission का था कन्वीनिंग पावर।
हम्म।
एनडीसी जो साल में नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल जैसे इन्होंने बताया जो साल में एक या दो दफ़ा मिलती थी उसमें वो कन्वीनिंग पावर नहीं था।
हम्म। हाँ चीफ
तो आज जबकि कोई सेक्टर अकेले कुछ नहीं कर सकता, आज जब हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की बात कर रहे हैं जिसमें हम पीपल को भी जोड़ते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
Planning Commission में सबसे बड़ी बात ये थी कि हम लोगों के पास जाके और लोगों से पूछते थे कि आपकी आप क्या चाहते हैं अपने देश के विकास के लिए।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो वो जो ताकत थी और वो प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस में उनके पास समय ही नहीं है कि वो कर सकते हैं।
हम्म। अगर वित्त मंत्री करे सीधे सीधे
आध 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 आध
और वित्त
उसको तो
आधा मिनट और दीजिए।
मंत्री वो बहुत ज़रूरी है कि फाइनेंस मिनिस्ट्री और Planning Commission के एक there was a healthy tension कि वो planning Planning Commission was not all in all and finance ministry was not in all in all.
हाँ।
ये एक जो टेंशन है जिसमें एक दूसरे का चेक एंड बैलेंस है, ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है, इसमें कोई हरज नहीं है।
ठीक है।
अगर सेंटर और स्टेट में टेंशन है वो भी एक अच्छी चीज़ है।
अच्छी चीज़ है, ठीक है हाँ।
देखिए मैं आज नहीं बहुत साल से Planning Commission का बदनाम बहुत लोग किया।
हम्म।
नेहरू का जमाने से भी एक आज देखिए आप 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 तीन उदाहरण मैं आपको देना चाहता हूँ।
चिदम्बरम ने भी कहा, मिहिर शाह ने आज कहा है कि इसको समाप्त करना कर देना चाहिए हाँ। हाँ।
हाँ नेहरू नेहरू का जमाने में उस समय पीसी महालानोबिस को उन्हीं का कैबिनेट मंत्री क्या ये super prime minister super finance minister बन गया।
राजीव गांधी ने उसे बंच ऑफ़ जोकर्स कहा था हाँ। हम्म। हम्म।
राजीव गांधी ने कुछ कहा planning commission members are a bunch of jokers.
हम्म।
जिस समय डॉक्टर मनमोहन सिंह उस समय Planning Commission का उपाध्यक्ष डेप्यूटी चेयरमैन थे, उन्होंने इस्तीफा देने के लिए तैयार है।
हम्म। हम्म हम्म। ठीक है हाँ।
और सुनिए, अपने अरुण शूरी जी ने भी कहा it is a parking lot for cronies and retired bureaucrats bureaucrats to be favoured. बहुत लोग बदनाम किया।
तो ये सब चीज
देखिए, अलग हर संस्था में अच्छे लोग होते हैं, खराब लोग होते हैं, मगर आप जब संस्था के एक बात करेंगे और इसका क्या भूमिका है ये बात कीजिए।
ठीक है। कम से कम नई संस्था क्या होगी ये नहीं मालूम, तो पुरानी संस्था का मूल्यांकन ही ठीक से हो जाए। देवेंद्र जी, मैं ये जानना चाहता हूँ कि एक मान लीजिए इस बात को भी जगह देनी चाहिए इस चर्चा में कि वक्त बदल रहा है, शायद बहुत सारे ऐसे फैसले हैं जिसको सरकार अपने स्तर पर करना चाहती है, Planning Commission पर ले आकर बहुत तरह से नहीं करना चाहती है, उस तरह से शायद वो किसी प्रकार प्रकार के विलंब से बचना चाहती है। जिस तरह से ट्विटर में ओपिनियन बन जाता है, उसी तरह से सरकार भी अपना फैसला करना चाहती है, गति लाना चाहती है।
I lost you. सुनो भैया।
जी, आप अपनी बात ही कह लीजिए फिर। हाँ।
जी, आपकी आवाज जी, आपकी आवाज थोड़ी कट गई, लेकिन मैं जो मुझे समझ आया है वो ये है कि देखिए, Planning Commission की जरूरत देश में, प्लानिंग प्रोसेस की जरूरत देश में है, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन जो अगर आप पीछे से पिछले कई सालों से देखें जिस तरीके से Planning Commission का रोल था, जो अगर पहले उद्देश्य देखे जाएँ Planning Commission के, जो सात या छह जो उद्देश्य बनाए गए थे Planning Commission के, बहुत रिमार्केबल थे, बहुत सोच के बनाए गए थे, लेकिन कहीं ना कहीं पहले दो दशक के बाद Planning Commission उससे भटक गया और वो कभी चर्चा में आए नहीं, कभी उस पर फोकस रहा नहीं। यही एक कारण है कि Planning Commission का जिस तरीके से पतन हुआ है और जो लोग चाहते थे कि भाई इसको हटाया जाए, वो यही कारण था क्योंकि ये कहीं अपने रास्ते से भटक गए। बेसिकली ये फंड डिस्ट्रीब्यूशन का जो काम था उसी में लग गए और ये फाइनेंस कमीशन का जो रोल होना चाहिए था उसमें कहीं ना कहीं इन्होंने भी अपनी भागीदारी ले ली उसमें। मैं दो तीन बातें आपसे कहूँगा कि Planning Commission का मकसद जो था इतने सालों से, बेसिकली क्या डेवलपमेंट हो, देश की विकास हो, विकास हो, इंक्लूसिव हो, ये तो हम सब जानते हैं, लेकिन विकास में सबसे बड़ा एम जो है वो तो है Poverty हटाने का जो है, अगर वही एक इंडिकेटर है अगर आपके पास, तो मुझे ये समझ नहीं आया कि Planning Commission इतने सालों से आज तक एक गरीबी रेखा ही नहीं तय कर पाया। आप मुझे बताइए कि जो Planning Commission सारी इतनी लगा रहा पूरे साठ साल, चौसठ साल, आज तक वो गरीबी रेखा ही निर्धारित नहीं कर पाए क्या होनी चाहिए, और अगर गरीबी रेखा निर्धारित नहीं कर पाए तो उसके ऊपर प्लान जो बनते थे वो क्या बनते होंगे, ये हमें समझ नहीं आता।
हम्म हम्म
तो कहीं ना कहीं तो Planning Commission को अपने ऊपर ये समझना पड़ेगा कि गलती माननी पड़ेगी कि हमने बहुत गलतियाँ की हैं।
हम्म
एक दूसरी बात देखिए कि अभी पिछले एनएसएसओ का सर्वे आता है 2012 का, जिसमें एक्सपेंडिचर स्टेटमेंट जो होती है उनकी, उसमें बताया गया कि, कि ऊपर की जो टॉप परसेंट पांच परसेंट जो कंट्री की ब्रैकेट है एक्सपेंडिचर देखें अगर हम, तो मुकेश अंबानी और जो शहर में छह हजार पांच सौ रुपए खर्चता है या गाँव में दो हजार पांच सौ रुपए खर्चता है, वो टॉप पांच परसेंट के ब्रैकेट में आते हैं इस देश में।
हम्म
अगर ये टॉप पांच परसेंट के ब्रैकेट में आते हैं तो 95 परसेंट का क्या हाल होगा, मुझे नहीं लगता कहीं हमारी देश में सोच भी है इस बात पे, और अभी आने वाले दिनों में भी शायद हम उस पर शायद नजरअंदाज करेंगे, क्योंकि मुझे डर जो ये है कि हम मार्केट को जो विश्वास करके चले हैं, अगर मार्केट इतनी अच्छी होती तो अमेरिका की और यूरोप की आज इकोनॉमी इतनी ध्वस्त क्यों होगी होती है? और इतने हालात उनके खराब हैं आज कि वो प्लानिंग, जैसा कि परांजय ने बिल्कुल ठीक कहा कि वो भी अब सोच रहे हैं कि कहीं काश हमारी प्लानिंग हुई होती तो शायद 2008 2009 का इकोनॉमिक crisis नहीं आता सामने, और जो अब आने वाला है सामने, जो कह रहे हैं अब बबल फिर दोबारा जो बस्ट होने जा रहा है कैपिटल और ये इन्फ्यूजन से जो हम देख रहे हैं वो फिर होने जा रहा है। तो मतलब कहने का कि उस पर हम विश्वास ना करें कि मार्केट अपने आप को एक अच्छा रास्ता बताएगी।
वो यहाँ नहीं होगा, कहीं और होगा।
कहीं ना कहीं प्लानर्स जो हमारे देश के हैं उनको एक रास्ता दिखाना पड़ेगा। मुझे लगता है कि उसमें एक बदलाव की बहुत जरूरत थी, जो इस सरकार ने कम से कम एक काम किया कि उनको एक ही स्ट्रोक में हटा दिया और अब एक नया सोच जो है। पर मेरा सिर्फ एक ही वो है जो कंसर्न है कि जल्दी में ना हम लेके आए, हम भी थोड़ा उसको सोचें कि किस तरीके से उसकी नई रूपरेखा होनी चाहिए, क्या देश को एक नया सिस्टम चाहिए जो जिसकी हम बात करते हैं कि जो पीपल सेंट्रिक हो, जो एनवायरमेंट सेंट्रिक हो, जो जेंडर सेंट्रिक हो, ये तीनों चीजों को देख के जो डेवलपमेंट का प्रोसेस हो वो हो पाए, तो वो करने की हमें जरूरत है। लेकिन हम जो पिछला सिस्टम था मुझे लगता है कि उससे मुक्ति तो हमें चाहिए थी, वो अच्छा हुआ चला गया, और वो अब एक नया जो है रूपरेखा जो उसकी बनानी पड़ेगी, उसमें सबको मिलकर करना पड़ेगा। लेकिन एक जो बात मैं कहना चाहता हूँ, पीपीपी का आपने उदाहरण दिया, मुझे लगता है कि प्राइम मिनिस्टर ने कहीं पर सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पर कहा था, पीपीपी कोई रास्ता नहीं है देश के लिए कि उसी के रास्ते से डेवलपमेंट होगी। मुझे लगता है कि उसको हम ज्यादा खींच रहे हैं उस बात को। पीपीपी जो 500 पीपीपी की बात की थी वित्त मंत्री जी ने अपने budget के भाषण में, वो हम जा, जानते हैं कि अधिकतर उसमें फेलियर है और उसमें इतनी कमियां हैं कि उसको पीपीपी को ठीक करना पहले बहुत जरूरी है, वो भी एक हमें सोचना पड़ेगा। ये मेरे ख्याल से प्रधानमंत्री तो सिर्फ एक इशारा कर रहे थे कि एक नया रास्ता, एक नई सोच होनी चाहिए। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि क्या हम उस गरीब आदमी को उस रास्ता दिखा सकते हैं जो डेवलपमेंट का हो और जो विकास ऐसा हो जो सस्टेनेबल हो और टिकाऊ हो, तो वो कैसे होगा, स्टेट्स की क्या भागीदारी होगी, डिस्ट्रिक्ट्स की क्या भागीदारी होगी, ये सब हमें सोचना पड़ेगा। इसका प्रारूप बनाने में लगता है मुझे थोड़ा टाइम लगाएं, थोड़ी चर्चा के, जैसे आपने आज कहा है तो चर्चा की है, और चर्चा की बहुत जरूरत है इसमें।
जी।